अलो फ्रेंड्स दुर्गेस ये रेंडी वर वाचिंग टेक्निकल अम्तुम टिप्स तो दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हम लोग सैमसंग F50 और सैमसंग M30 दोनों फोन के केमपरेजन की लिए क्योंकि दोस्तो मैं बहुत दूनों सी यही बात देख रहा था कि हमारे जीतने भी भाइल होगे वह बहुत ही कन्फूज रहा है कि यार मैं कौन सा फोन लूँ सैमसंग M30 लूँ यह समसंग F50 दोस्तो आप अगर इस बात को जाना चाहते हो तो वीडियो के साथ बने रिएगा दोस्तो सबसे पहले मैं आप लोग से पुछना चाहता हूँ यार कि यहां पे मैंने यूट्यूब का टीशट पहन रखा है दोस्तो जैसे कि मैंने आप लोग इसकी अन्बॉक्सिंग और वीडियो भी दिखाए थी कि यहां से यह यह तीशट ऐसे आप ले सकते हो तो दोस्तो अगर आप इसके वीडियो नहीं देखे हो तो यहां पे उपर में आई बटन को दबाओगा तो वहां पे आप कोई वीडियो मिल जाएगी वहां से आप कोई जिली इसको देख सकते हो दोस्तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं Samsung F50 और M30 की comparison की तो दोस्तो बात करते हैं सबसे पहले किसी भी फोन की आन बान सान और जान होती है उसका processor और chipset तो दोस्तो देखो Samsung F50 में मिलने वाले आप लोग को Samsung Exynos 9610 का processor और दोस्तो यह जो फोन है Samsung F50 वो 1.7 GHz पे वर्क करता है और Octa 7 इसमें भी वर्क करता है दोस्तो जो F50 का बात है यह बहुत ही कमाल कैसे features दिया गए है processor और chipset से comparison to M30 क्योंकि M30 में क्या मिलने वाले आप लोग को कि यहाँ पे मिलेगा आप लोग का Samsung Exynos का 8910 का processor जो Samsung F50 से low है भाई साब तो दोस्तो अगर आप इस तरह से देखते हो और यह जो है Samsung M30 यह दोस्तो 1.6 GHz पे वर्क करता है तो इस तरह से देखा जाए तो आपको Samsung F50 लेना बहुत ही बेटर है उसके बाद दोस्तो बात करते हैं दोनों फोन में comparison बैटरी की तो दोस्तो देखो दोस्तो देखो बात क्या होता है कि आपको मिलने वाला है 여기 Samsung F50 में 4000 देमेज के बैटरी जुस्तो यहाँ पर jetzt360 थोड़ा सा यहाँ पर लो हो गया दोस्तो 4000 देमेज की बैटरी है इसमें और दोस्तो M30 में मिलने वाले आप लोगको 5000 देमेज के बैटरी कुछ मईने बाद दोनों फोन के बैटरी बैकप बिल्कुर सेम हो जाती है। इस तरह से दोस्तों Samsung F50 को ही लेना बेटर होता है। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं इस फोन की कैमरा की। तो देखो Microsoft A50 में मिलने वड़य है आप 5 25 पीसल का और 3 1 8 मेगाप और दोस्तों इसी में 24 पीसल की प्रैमेरे मिलने वक और आप 50 मेगा पिकसल का प्रैमरी केमरा मिलने वाला उसके बाद दोस्तों यह तो camera और इसमें हो गई बाग और दोस्तों खास बात इसमें यह भी एक अंतर आती है दोस्तों हमारे लिए मतलब यह माईने रखती है कि यार जो front camera होता है वो कैसे होना वाल क्योंकि front camera हमारे लिए बहुत ही माईनी रखता है जो important बात होती है operating system तो दोस्तों आपको काम करने वाला है यहाँ पे Samsung A50 में V9.0 जो Pi का वर्जन है वो काफी काम जाकास करता है दोस्तों A50 बेडर है और M30 के बात करें तो यहाँ पे आपको करने वाला है 8.1 का Oreo Vector दोस्तों चलिए आज के लिए इतना है दोस्तों मिलते अगले वीडियो में दोस्तों वीडियो पस्तान आई हो तो वीडियो को लाइक किजेगा अपने दोस्तों के साथ भी सेर किजेगा और आप हैसे हमारे YouTube टी-set के लिए थोड़ा खची मुची आपके जो मन में बात ही अग्रीब मेरे कमेंट बोक्स में दोस्तों बात हीगा चलिए सुमेंट अगले वीडियो में जाहें पाने दोस्तों